नमस्कार, सुलगता सवाल देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ दिव्या सिंह। जिस उम्मीद और मकसद से विपक्ष ने इंडी गठबंधन बनाया था वो फेल हो गया। गठबंधन के एक एक सहयोगी कांग्रेस को छोड़कर जा रहे हैं, जिसके बाद से कई तरह के सवाल उठ रहे हैं। लोगों का कहना है कि राहुल गांधी की न्याय यात्रा जहां भी जा रही है वहां गठबंधन टूट रहा है। कांग्रेस खुद को तबाह होने से नहीं बचा पा रही है। इंडी गठबंधन के राजनीतिक दल आपस में ही लड़ रहे हैं। एक तरफ nitish kumar ने नाता तोड़ दिया, ममता बनर्जी ने दूरी बना ली है, अखिलेश यादव से खींचतान जारी है। वहीं राहुल गांधी की यात्रा को लेकर बुरी खबर सामने आती रहती है। कभी उनकी यात्रा की वजह से उन पर एफआईआर हो जाती है तो कभी कुछ और हो जाता है। राहुल गांधी को दूल्हा बनाने वाले लालू यादव को तो डबल झटका लग गया है। जो जहां है वहीं परेशान है। आपस में मारपीट मची हुई है। विपक्ष गठबंधन इंडी की इस हालत पर तमाम तरह के सवाल सुलग रहे हैं। विपक्षी गठबंधन की क्यों हुई हालत खराब? राहुल गांधी के बयान से कैसे आया सियासी भूचाल? नीतीश ने छोड़ा तो ममता ने भी क्यों बनाई दूरी? कैसे लड़ने से पहले ही हार गया इंडिया गठबंधन? इन सवालों ने सियासी पारा हाई कर दिया है। एक के बाद एक इंडी गठबंधन को बड़ा झटका लग रहा है, जिससे कांग्रेस की रातों की नींद हराम हो गई है। जिस तरह के हालात बने हुए हैं, अब राहुल गांधी और सोनिया गांधी को कोई उम्मीद नजर नहीं आ रही। यात्रा के बीच राहुल गांधी अब तो रोने पर मजबूर हो गए हैं। स्टोरी में आगे बताएंगे लालू को कैसे लगा डबल झटका, राहुल की यात्रा का हाल। लेकिन सबसे पहले बात nitish kumar की, ममता बनर्जी और अखिलेश यादव की। nitish kumar ने महागठबंधन को टाटा बाय बाय कह दिया है और अब Bharatiya Janata Party के साथ मिलकर सरकार बना ली है। यहां सवाल यह है कि नीतीश के जाने से इंडिया गठबंधन का भविष्य क्या अब अंधकारमय हो गया है या कोई उम्मीद की किरण अब भी बची हुई है? जिस nitish kumar ने इंडिया गठबंधन की आधारशिला रखी, Patna से Delhi से लेकर Kolkata तक जाकर सभी विपक्षी पार्टियों को साथ लाने की कोशिश की, पहल की, वह अब पाला बदल उसी Bharatiya Janata Party के साथ हो लिए जिसकी सरकार को 2024 में हराने के लिए तमाम तरह की कोशिशें की जा रही थी।
ऐसा लगता है कि वह बहुत हद तक अपने प्रयासों में सफल नहीं हो रहे थे। ऐसे में उन्होंने अपनी राह बदल ली। महागठबंधन का साथ छोड़ते हुए भी Nitish kumar ने यही कहा कि इंडिया गठबंधन में कुछ काम नहीं हो रहा था, वहां तकलीफ हो रही थी। बाकायदा उनका बयान भी सामने आया है, आप खुद ही सुनिए क्या कहा है Nitish kumar ने।
आप सब लोगों को हम बता देते हैं कि आज हमने इस्तीफा दे दिया, समझ गए ना? आज हमने मुख्यमंत्री से इस्तीफा दे दिया और जो सरकार थी उसको भी समाप्त करने का हमने आज गवर्नर साहब को दे दिया।
ऐसी नौबत क्यों आई सर? नौबत क्यों आई ऐसी?
अरे इसलिए नौबत हुई है कि ठीक नहीं चल रहा था, तो इसीलिए थोड़ी परेशान। आप लोग तो हमसे बहुत पूछ रहे थे, हम बीच में बंद कर दिए थे कुछ बोलना, तो हम देख रहे थे तो वही सब लोगों की राय, अपने पार्टी के लोगों की राय, चारों तरफ से राय आ रही थी, तो हमने सब लोगों की बात को सुन लिया, तो इसीलिए आज हमने इस्तीफा दे दिया। अब ये जो अभी सरकार थी वो समाप्त कर दिया गया।
अब सवाल ये है कि क्या इंडिया गठबंधन लड़ने से पहले ही हार गया है या फिर गठबंधन को ये महज एक धक्का लगा है और वह जल्द उठ खड़ा होगा। बात दरअसल ये है कि सिर्फ Nitish kumar और उनकी पार्टी को लेकर इंडिया गठबंधन में खींचतान रहती तो कोई बात नहीं थी, लेकिन ये मामला तो बहुत आगे निकल चुका है, क्योंकि उत्तर प्रदेश, पंजाब, पश्चिम बंगाल में भी सीट समझौता अभी तक फंसा हुआ है। बता दें कि पश्चिम बंगाल में जिस दिन राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा को लेकर दाखिल हो रहे थे, उसके एक दिन पहले ही ममता बनर्जी ने यह ऐलान कर दिया कि वो पश्चिम बंगाल में अकेले चुनाव लड़ेंगे। टीएमसी का कहना था कि कांग्रेस पार्टी प्रदेश में अपनी राजनीतिक जनाधार से अधिक सीटें मांग रही थी। ऊपर से कांग्रेस के लोकसभा में नेता अधीर रंजन चौधरी भी इस तरह के बयान टीएमसी सुप्रीमो के बारे में दे रहे थे, जो गठबंधन धर्मों के ठीक उलट था। कहा जा रहा है कि नए सिरे से कांग्रेस ने टीएमसी को मनाने की कोशिश की है, मगर वह कितना सफल हो पाएगी वक्त ही बताएगा। ये तो हाल पश्चिम बंगाल का है, लेकिन उत्तर प्रदेश और पंजाब का क्या? आम आदमी पार्टी की पंजाब में सरकार चला रहे प्रदेश के मुख्यमंत्री भगवंत मान कह चुके हैं कि पंजाब में उनकी पार्टी किसी से समझौता नहीं करेगी। लोकसभा चुनाव को लेकर उत्तर प्रदेश में भी इंडी गठबंधन की स्थिति कुछ ठीक नहीं है। अखिलेश यादव ने कह दिया है कि उनकी पार्टी कांग्रेस को 11 सीट देने के साथ गठबंधन की शुरुआत कर रही है, जिस पर फौरन कांग्रेस का बयान आ गया। अभी बातचीत चल रही है, सीटों के बंटवारे का ऐलान हम करेंगे। इस तरह से बिहार, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल और पंजाब में इंडी गठबंधन की नाव बीच मझधार में फंसी हुई है, हिलकोरे मार रही है। इसका खेवनहार कौन बनेगा, सबकी नजर अब इसी पर है।
इस बीच जेडीयू और बीजेपी की तरफ से बयान भी सामने आया है। जेडीयू नेता केसी त्यागी ने कहा कि हमें अफसोस है कि हमने कांग्रेस पार्टी को देश की राजनीति में स्वीकार्यता दिलाई। यह पार्टी राजनीति में अछूत हो चुकी थी। कांग्रेस पर हठधर्मिता का आरोप लगाते हुए जदयू ने महागठबंधन से किनारा कर लिया। वहीं भाजपा नेता रविशंकर प्रसाद ने कहा कि जब इंडी गठबंधन का सूत्रधार ही यही कह रहा है तो कोई भविष्य क्या है इसका, तो फिर आगे क्या कहना। रविशंकर प्रसाद ने कहा कि लोकसभा चुनाव में एनडीए की जीत होगी और बिहार में 40 की 40 सीटें मिलेंगी। हालांकि कांग्रेस के नेता जयराम रमेश ने कहा कि इससे इंडिया गठबंधन पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। कांग्रेस पार्टी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा को डिस्टर्ब करने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है। मतलब कुछ भी हो जाए, बात सिर्फ राहुल गांधी की। जिस तरीके से बिहार में नई सरकार का गठन हुआ, उसके बाद बड़ा सवाल यह है कि आखिर अचानक ऐसा क्या हुआ कि नीतीश ने इंडिया के साथ ही महागठबंधन से राहें जुदा करने का फैसला लेने को तैयार हुए या मजबूर हो गए। मीडिया रिपोर्ट की माने तो इस सियासी संग्राम में कांग्रेस की बेहद ही अहम भूमिका सामने आ रही है। जेडीयू के सूत्रों ने कहा है कि यह नाटकीय मोड़ कांग्रेस नेता राहुल गांधी की पिछली इंडिया ब्लॉक बैठक में की गई भाषा के कारण हुआ। उस बैठक में राहुल गांधी ने कथित तौर पर कहा था कि विपक्षी ब्लॉक के संयोजक के रूप में नियुक्ति की घोषणा के लिए nitish kumar इंतजार करना होगा। राहुल गांधी चाहते थे कि नीतीश के नाम की घोषणा से पहले टीएमसी प्रमुख ममता बनर्जी की मंजूरी मिल जाए। इसके बाद बिहार के मुख्यमंत्री ने कांग्रेस प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे की इंडिया गठबंधन के अध्यक्ष के रूप में नियुक्ति के कारण पहले ही इस प्रस्ताव को ठुकरा दिया। उन्हें लगा कि राहुल की टिप्पणियां अपमानजनक थी। nitish kumar अपना अपमान बर्दाश्त नहीं कर पाए। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे सहित कांग्रेस पदाधिकारियों और सीपीएम महासचिव सीताराम येचुरी के प्रयास उन्हें शांत करने में विफल रहे। nitish kumar ने ही बीजेपी के खिलाफ विपक्षी गठबंधन बनाने की पहल की थी, आज वही छोड़ के चले आए। खैर, इन सब के बीच लालू यादव की हालत बेहद ही खराब लग रही है, क्योंकि एक साथ डबल झटका। लालू यादव आपराधिक मामलों में कई बार दोषी ठहराए जाने के बाद पहले ही चुनाव लड़ने से अयोग्य ठहराए जा चुके हैं। वहीं उनकी पार्टी बिहार में सत्ता से अब बेदखल हो गई है। बेटे को जो सीएम बनाने का सपना लालू यादव ने देखा था, अब वो अधूरा रह गया। दूसरी तरफ Delhi की एक अदालत ने उनकी पत्नी पूर्व सीएम राबड़ी देवी और उनकी बेटियों मीसा भारती और हेमा यादव को 9 फरवरी को समन भेजा है। लालू यादव के परिवार के खिलाफ रेलवे में नौकरी के बदले जमीन घोटाले में प्रवर्तन निदेशालय जांच कर रहा है। ये तो लालू यादव की बात हो गई। और अब बात राहुल गांधी की न्याय यात्रा की। प्रदेश कांग्रेस के एक नेता ने बताया कि यात्रा सिलीगुड़ी के पास रात में रुकी थी। उन्होंने बताया कि यात्रा आज बिहार में प्रवेश करने से पहले उत्तर दिनाजपुर और इस्लामपुर जिले जाएगी। इससे पहले दिन अधीर रंजन चौधरी ने सिलीगुड़ी में बागडोगरा हवाई अड्डे पर राहुल गांधी का स्वागत किया। बता दें कि यात्रा 31 जनवरी को मालदा होते हुए पश्चिम बंगाल में फिर प्रवेश करेगी और फिर मुर्शिदाबाद होते हुए 1 फरवरी को राज्य से रवाना होगी। इन सब के बीच कांग्रेस प्रमुख मल्लिकार्जुन खड़गे ने मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को खत लिखा है, पत्र लिखा है और उनसे राज्य में न्याय यात्रा की सुरक्षा सुनिश्चित करने का आग्रह किया है। पत्र में उन्होंने कहा कि मुझे बताया गया है कि कुछ शरारती तत्व फिर से यात्रा में परेशानी पैदा कर सकते हैं। मैं आपसे आग्रह करता हूं कि बंगाल में यात्रा को सुचारू रूप से निकालने और राहुल गांधी सहित सभी यात्रियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के उचित निर्देश जारी करें। इससे पहले पार्टी ने आरोप लगाया था कि जलपाईगुड़ी में राहुल गांधी की तस्वीर वाले कुछ बैनरों को तोड़ा गया है। अब सवाल यह है कि कांग्रेस की इतनी चहेती है ममता बनर्जी, उनसे इतना रिक्वेस्ट करने की जरूरत क्यों पड़ रही है? गिड़गिड़ाने की नौबत क्यों आ गई है? ममता को क्यों पसंद नहीं है कि राहुल गांधी पश्चिम बंगाल में यात्रा करें? ये तमाम तरह के सवाल जो हैं वो सुलग रहे हैं। सुलगता सवाल में आज के लिए इतना ही। किसी और मुद्दे के साथ फिर से पेश होंगे, तब तक के लिए आप देखते रहिए capital TV. नमस्कार।